नमस्कार दोस्तों, मैं आपका साथी कुलदीप मेघवाल। आज हम पढ़ेंगे मेघवाल जाति के लोग प्राचीन समय से और आधुनिक समय में, आधुनिक भारत में कहाँ कहाँ या किन किन राज्यों में निवास करते हैं। आज का विषय यही है, आज का भाग। सबसे पहले हम बात करते हैं मेघवाल समाज के लोग, उनका इतिहास बहुत ही पुराना रहा है। पहले प्राचीन समय में से मेघ, मेध्य और अनेक नामों से मंगलयार के नाम से पुकारा जाता था। प्राचीन हमारे जैसे पाणिनि का अध्याय, महाभारत के अध्याय तथा तुरानियंस की, के प्राचीन जो लेख हमें मिले हैं उनके आधार पर हम कह सकते हैं कि मेघ समाज का, मेघवाल समाज का, मध्य समाज का, मद्र समाज का इतिहास बहुत ही प्राचीन रहा है। आज हम बात करेंगे वर्तमान में मेघ समाज के लोग, मेघवाल समाज के लोग कहाँ कहाँ भारत की बसते हैं। मैदे लोगों ने ईसा पूर्व 625 में राजतंत्र को अंगीकार कर लिया था। समकालीन भारतीय साहित्य में वर्णित जातक कथाओं में वर्णित मद्रों की शासन व्यवस्था इस बात की पुष्टि करती है कि भगवान बुद्ध के समकालीन बिंबिसार ने मद्र राजकुमारी से सादा का शादी की थी। संभवतः यह अजातशत्रु की माँ थी। बुद्ध के समय मद्र को मद्र समकालीन समकालीन थे। उन्होंने न केवल समकालीन थे बल्कि एक ही मानव समूह के लोग थे, ये स्पष्ट होता है। यह स्पष्ट होता है कि अत्रेय ब्राह्मण और बदरण नारायण को उपनिषद में उल्लेखित में उत्तर मद्र सात सौ ईस्वी पूर्व तक गणतंत्रात्मक शासन के अधीन हिमालय के आगे अधिवासी थे। उनकी शासन प्रणाली भी मीडिया में उस समय प्रणाली को चुना तो भारत के उत्तर मध्य लोग भी राजतंत्र पर हावी रहा। भारतीय ग्रंथों में निबंधित हिमालय पर उत्तर मद्रों के स्थान पर आर्यन के मध्य लोगों को के स्थान पर अर्थात सिंधु और काबुल नदी के बीच में आर्यंस जिन्हें मध्य कहकर वर्णित किया करता था, भारतीय साहित्य में मद्र के रूप में वर्णित मिलता है। तथा अतः इस साक्ष्य से मध्य और मद्र एक ही मानव समूह प्रमाणित होता है। मध्य और मद्र की पहचान समानता के लिए संकेत महत्वपूर्ण है। इन संकेतों में संतोषपूर्ण ढंग से मद्र और मद्र का तामस्य और पहचान होती है। उनकी समानता तथा माध्यम्य को उनके धर्म और दर्शन के विचारों भी काल पंजाब में आकर अर्थ कहा गया है, जिसे आर्य लोगों के लिए अच्छी जगह नहीं कहा गया। इसे मद्र मद्र का या महिल का लोग इसे अधिवासित भूमि कहा गया है। महाभारत शांतिपूर्व में ही हीन एवं मलेच्छ कहा गया है। पाणिनि ने मद्र को भद्र एवं मंगल कहा है। पाणिनि के अध्याय संभवतः मद्र देश का ही था। वह श्वेतकेतु के समय की बात करता है। पाणिनि के बाद भी पंजाब में मद्र लोग अधिवासन के संकेत मिलते हैं। यह दारियु दारियुस ने भारत पर आक्रमण के समय अवधि बैठते हैं और उन्हें पर्शियंस यहाँ बसे और हिंदुओं ने उसे अर्थ के लिए अनेक मद्र शब्द का प्रयोग किया, जिस अर्थ है अकेमेनियन के समय में ग्रीक लोग मध्य या पर्शियन शब्द में प्रयोग करते थे। डेरियस के समय में इंडो ग्रीक समूह में शादी विवाह होने से रक्त सम्मिश्रण होना संभव है। इन संकेतों से स्पष्ट होता है कि महाभारत में वर्णित मद्र या मैदे हैं और इसे पुष्टि होती है कि दुर्योधन द्वारा मद्र राजकुमार शल्य के सारथी के रूप में कर्ण को चुने भी होती है। मेघ या मेघ यह आज वर्तमान का विषय है। आज वर्तमान में यह जाति भारत के दस राज्यों में मिलती है। राजस्थान, जम्मू कश्मीर, महाराष्ट्र, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक तथा दो केंद्र शासित प्रदेशों में मिले जैसे संघ शासित में दिल्ली व चंडीगढ़ में निवास करती है। इसको मेघ मेघ, मेघवाल मेघवाल, मेघवार आदि नामों से पुकारा जाता है। यह जाति मूलतः पंजाब के एकीकृत भारत को एक आदिनिवासी जाति है और यह आर्यों के भारत आने से पूर्व सिंधु सा, सागर के यानी पंजाब की नदियों के मुहाने पर बस चुकी थी। मेघों को भारत का हिंद सागर में सबसे पहले निवास करने वाले मानव समूह में रखा गया है। उसे पंजाब में आदिनिवासी जाति कहा जाता है। भारत में निवास करने वाली मानव प्रजातियों में है प्राचीन तुरानी, आर्यंस और बाद में तुरानी, सिथियंस और तीन भागों में विभाजित किया गया है। ये तथ्य हमें पाणिनि के दो पॉइंट सेवन से मिले हैं। महाभारत काल के अध्याय से ये साक्ष्य मिले हैं, उनके आधार पर ये सामान्य जानकारी है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।